एक बार एक बच्चा स्कूल से लोट कर आया और उसने पनी मा को टीचर ने दी हुई एक चिठी दी जब मा ने चिठी पढ़ ली तब बच्चे ने मा से पूछा, चिठी में क्या लिखा है मा? मा ने बच्चे से कहा, बेटा, टीचर ने चिठी में लिखा है मैडम आपका बेटा बहुत जादा बुद्धिमान है हमारे पास ऐसा कोई टीचर नहीं जो इतने प्रतिभावान बच्चे को पढ़ा पाए बैतर होगा कि आप इसके प्रशिक्षन की व्यवस्ता कही और करें बरसो बाद जब मा का देहान्त हो गया यह बच्चा जो अब एक बहुत मशूर वैज्ञानिक बन चुका था मा के अंतिन संसकार के लिए आया सारी विधियों के पूर्ण होने के पश्चात वैज्ञानिक महुदाय अपनी मा के घर गए और वहाँ टेबल के ड्रावर में उन्हें सालों पुरानी वो चित्थी मिली जैसे वो इस चित्थी को पढ़ रहे थे उनकी आखों से आसू बैन लिए चित्थी में लिखा था मैडम आपका बेटा एक नंबर का बुद्धू है हम इसे सिखाकर तंग आ चुके है हम इसे स्कूल से निकाल रहे हैं बैतर होगा कि आप इसे घर पे ही सिखाए आखों से बैते आसूँ को पोचते हुए वैज्ञानिक माहुदाय ने चित्थी के नीचे लिखा जी हाँ थॉमस एडिसन एक बुद्धू बच्चा था जिसे उसके मा के विश्वास और समर्थन ने इतना बड़ा वैज्ञानिक बनाया देवी और सज्जनों हर व्यक्ती में किसी विशेश योग्यता खुनर की आग छिपी हुई है यदि विश्वास करने वाली कोई व्यक्ती माचिस की वो तीली मिल जाए न तो वो भीतर की आग बाहर निकलती है और विश्व कल्यान होता है धूंडिये किसी ऐसे व्यक्ती को जो आप में विश्वास करे या बनिये वो माचिस की तेली जो किसी के भीतर छिपी उस आग को देहकाए